बिहार में कोरोना के तीसरी लहर के बीच शिक्षकों के लिए अच्छी खबर आ रही है। सरकार ने शिक्षकों को एक बड़ी राहत दी है। सरकार ने समग्र शिक्षा अभियान के तहत पाँच सौ छियासी करोड़ इकतालीस लाख उनतालीस हजार रुपये की स्वीकृति देते हुए इसे जारी करने का आदेश दिया है। इस राशि से तीन दशमलव पाँच दो लाख शिक्षकों और पुस्तकालयाध्यक्षों को पंद्रह प्रतिशत बड़ा वेतनमान के साथ वेतन दिया जाएगा। वहीं शिक्षकों को संक्रमण से बचाने के लिए 50 फीसद क्षमता के साथ ही स्कूलों और अन्य शैक्षणिक संस्थानों में शिक्षकों को रोटेशन के आधार पर बुलाने का निर्देश दिया है। शिक्षा विभाग के उप सचिव अरशद फिरोज के अनुसार समग्र शिक्षा अभियान स्कीम के साथ केंद्रांश मद में प्राप्त पहली किस्त के विरुद्ध राज्यांश की राशि जारी किए जाने से शिक्षकों को वेतन भुगतान के साथ साथ विभिन्न योजनाओं के क्रियान्वयन में भी जल्द काम होगा। आपको बता दें कि तीन दशमलव पाँच दो लाख शिक्षकों के वेतन के लिए पाँच सौ छियासी करोड़ इकतालीस लाख की स्वीकृति मिली है। वहीं ऑनलाइन के जरिए से शिक्षण की व्यवस्था को प्राथमिकता देने का आदेश दिया गया है। राज्य के सभी सरकारी और कॉलेज, यूनिवर्सिटी और कोचिंग संस्थानों की क्लास 21 जनवरी तक बंद है, लेकिन उनके दफ्तरों में शिक्षकों और कर्मचारियों की 50 प्रतिशत उपस्थिति होगी। शेष 50 प्रतिशत शिक्षक और कर्मचारी अगले दिन आएंगे। शिक्षा विभाग के सचिव की ओर से शुक्रवार को यह आदेश सभी कुलपतियों और जिलाधिकारियों को जारी किया गया। शिक्षा सचिव ने ऑनलाइन के जरिए से शिक्षण की व्यवस्था को प्राथमिकता देने का आदेश दिया। अफसरों को यह भी आदेश दिया गया है कि सभी जिलों में एजुकेशनल संस्थानों के 15 से 18 साल के छात्र छात्राओं के लिए हेल्थ डिपार्टमेंट से समन्वय कर टीकाकरण की विशेष व्यवस्था देखेगा। इसमें जिलाधिकारी द्वारा सिविल सर्जन के माध्यम से कार्यान्वयन में मदद लिया जाएगा। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। खबरों से जुड़े रहने के लिए आप हमारी वेबसाइट या मोबाइल ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। कोरोना में अपना और अपने परिवार का पूरा ध्यान रखें। जय हिंद।